नमस्कार आपका स्वागत देर राजनामा दुनिया पे मैं अपने आपके साथ बॉलीवूड एक्टर विविक अबेरोई के साथ लगबग डेट करोड रुपे की ठगी हुई है एक्टर ने अपने अकाउंटेंड देवन बफना के जरिये अपने बिजनिस पार्टनर संजेशा, नंदीताशा और रादीका नंदा पर केश दर्च कराया है एक्टर का आरोप है कि उनके तीनों पार्टनर ने उनसे फिल्म बनाने और इवेंट और्गनाईस करने वाली कमपनी में इन्वेस्ट करने के नाम पर डेट करोड रुपे लिये थे पर इन पैसों को अपने परसनल यूज में इन्वेस्ट कर लिया अब मुंबई की M.I.D.C. पुलिस इस मामले में जार्च कर रही है बुदुवार को एक्टर के सीए देवेंट ने तीन लोगे खिलाफ अंदेरी इस स्थित M.I.D.C. पुलिस टेशन में केस दर्च कराया है देवन ने अपने स्टेट्मेंट में कहा विवेक की फैमिली में 2017 में ओबिरोय और्गनिक्स नाम से कमपनी शुरू की थी चुकि यह बहुत अच्छा प्रदशन नहीं कर रही थी इसलिए और उने पहले तीन लोगों जो अब आरोपी हैं को फर्म में पार्टनर के रुप में लाने का फैसला किया इसके बाद विवेक ने इस बिजनेस को डिजाउल करके इसे अनदिता एंटर्टेइन्मेंट के नाम से एक इवेंट बिजनेस में बदल दिया दोनों पार्टी इसके बीच एडिल जुलाई 2020 में हुई थी रिपोर्ट के मुताविक कुछ समय पहले एक्टर ने अपने 33.33 शेर ओविरोय मेगा एंटर्टेइन्मेंट को ट्रांसफर कर दिये थे जो उनकी अपनी कंपनी है कथित तोर पर इस जॉइन वेंटर का डे टू डे वर्क संजेश शाह और आधिका नंदा द्वारा समाला जाना था एक M.I.D.C. पुलिस आफिस ने अपने बयान में कहा और विरोय को अपरेल दोज़ा बाविस में एक एमप्लॉई के जरी वेंचर में चल रही इस दोखा धड़ी के बारे में पता चला इसके बाद इस मामले को सुल जाने के लिए उन्होंने सीए बाफना की मदद ली मिडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि संजय इन अपने परस्टल यूस्तिन पेसों का गलत स्तेमाल किया और उन्होंने से अपनी मा नंग्दीता के लाइफ इंशुरेंस का भुकतान किया इसी के साथ बने रहे राजनामा दुनिया के साथ धन्यवाद